पूरे देश में अगर भाजपा के सत्ता के सूखे को किसी ने खत्म किया था तो वो नाम था Narendra Damodardas Modi. ये शायद पहली बार था जब भाजपा प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता की कुर्सी पर काबिज हुई थी। हर तरफ शोर था तो सिर्फ और सिर्फ भाजपा का, और सबके वोट देने की वजह थे नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री बनने के बाद पूरी दुनिया में भारत का डंका बजने लगा। विदेशों में जहां भी मोदी जाते हर किसी को अपना सा बना लेते। दो हज़ार चौदह का वो लोकसभा चुनाव कोई नहीं भूल सकता, जब बच्चे बच्चे की जुबान पर अगर कुछ छाया था तो वो था अब की बार मोदी सरकार। नरेंद्र मोदी का जन्म 17 सितंबर 2050 को वडनगर में दामोदर दास मूलचंद मोदी और हीराबेन क्या हुआ। पांच भाई बहनों में नरेंद्र मोदी दूसरे नंबर की संतान है। उन्हें बचपन में नरिया कहकर बुलाया जाता था। सभी जानते हैं कि नरेंद्र मोदी के पिता की रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान थी। 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान उन्होंने स्टेशन से गुजर रहे सैनिकों को चाय पिलाई थी। नरेंद्र मोदी बचपन में आम बच्चों से बिल्कुल अलग थे। वो वडनगर के भगवताचार्य नारायणाचार्य स्कूल में पढ़ते थे। उन्हें बचपन में एक्टिंग का खासा शौक था, लेकिन एक समय आया जब नरेंद्र मोदी बचपन में साधु संतों से प्रभावित हुए, जिसके बाद सन्यासी बनने के लिए मोदी स्कूल की पढ़ाई के बाद घर से भाग गए। इस दौरान मोदी पश्चिम बंगाल के रामकृष्ण आश्रम सहित कई जगहों पर घूमे। नरेंद्र मोदी RSS से भी जुड़े हुए थे। RSS के बड़े शिविरों के आयोजन में मैनेजमेंट का हुनर दिखाते थे। RSS नेताओं का ट्रेन और बस में रिजर्वेशन का जिम्मा उन्हीं के पास होता था। गौरतलब है कि नरेंद्र मोदी ने अमेरिका में मैनेजमेंट और पब्लिक रिलेशन से संबंधित तीन महीने का कोर्स किया है। शायद यही कारण है कि वो जहां भी बोलते हैं समा बांध देते हैं। उन्हें सुनने के लिए लोग विदेशों में भी उतने ही ललायत रहते हैं जितना कि भारत में। राजनीतिक जगत में लालकृष्ण आडवाणी को नरेंद्र मोदी का राजनीतिक गुरु माना जाता है। 1990 के दशक में नरेंद्र मोदी ने आडवाणी की सोमनाथ से अयोध्या रथ यात्रा में बड़ी भूमिका निभाई थी। नरेंद्र मोदी लोकसभा में जीत हासिल करने के बाद से ही जीएसटी, नोटबंदी, तीन तलाक जैसे बिलों पर भी अपनी जीत दर्ज करा चुके हैं। अलग अलग तरह से बिलों पर विपक्ष के हमलों का जवाब देते हुए सभी बिलों पर संसद में सहमति बनवाई। ऐसे ही कई तरीके की पहल से नरेंद्र मोदी लोगों के दिलों में बसने में भी कामयाब रहे और बीते लोकसभा चुनाव में भी BJP को भारी बहुमत से जीतने में आसानी रही। नरेंद्र मोदी अपनी मां के बेहद करीबी माने जाते हैं। आज भी वो समय निकालकर अपनी मां और परिवार वालों से मिलने के लिए जाते हैं। वो कई लोगों के आइकन बन चुके हैं और पूरी दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेताओं में शुमार हैं। Special desk, total news.